बिछ गई बिसात, किसकी शह किसकी मात। नमस्कार, आप देख रहे हैं Indiavoice और मैं हूं आपके साथ Shruti Angad. मिल्कीपुर पर छिड़ी सियासत के बीच बीजेपी नेता बाबा गोरखनाथ ने याचिका वापस ले ली, तो अब कभी भी मिल्कीपुर सीट को लेकर भी चुनाव आयोग तारीख तय कर सकता है, तारीखों का ऐलान हो सकता है। तो लोकसभा चुनाव के बाद उत्तर प्रदेश में एक बार फिर विधानसभा उपचुनाव के लिए सियासी बिसात बिछ गई है। मुख्य रूप से भाजपा और सपा ने अपनी अपनी ताकत झोंक दी है। वहीं बसपा ने भी चुनाव के लिए पूरी ताकत बटोर कर काम करना शुरू कर दिया है। उपचुनाव की तारीखों का ऐलान तो चुनाव आयोग ने मंगलवार को ही कर दिया, लेकिन भाजपा और सपा इसकी तैयारियों में काफी समय से समय पहले से ही जुटे हुए नजर आए। भाजपा ने अपने प्रत्याशियों के नाम फाइनल कर दिए हैं, तो वहीं सपा ने कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया और छह सीटों पर प्रत्याशी भी घोषित कर दिया। खुद मुख्यमंत्री YogiAdityanath ने इसे मिनी जंग के रूप में उपचुनावों को प्रतिष्ठा का सवाल बनाते हुए अब तक वहां धुआंधार दौरे पर दौरा कर विकास योजनाओं की सौगात भी दी। खासतौर पर उन्होंने मिल्कीपुर और कटेहरी पर तो विशेष ध्यान दिया। यह अलग बात है कि तकनीकी कारणों से अगर मिल्कीपुर में अभी तक चुनाव के तारीखों का ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन अब वो टेक्निकल इशू, वो फॉल्ट खत्म हो गया है। याचिका बीजेपी नेता के द्वारा वापस ले लिया गया है। देखना बेहद दिलचस्प होगा कि लोकसभा चुनाव में पीडीए बनाम सबका साथ सबका विकास के समीकरण लड़ाई अब किस करवट बैठती हुई नजर आती है। चर्चा की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले आप ये रिपोर्ट देखिए।
यूपी में उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। इस ऐलान ने चुनावी सरगर्मियां तेज कर दी हैं, क्योंकि ये महज उपचुनाव नहीं बल्कि इसे दो हज़ार सत्ताईस विधानसभा चुनाव से पहले सेमीफाइनल के तौर पर देखा जा रहा है। बीजेपी के लिए नाक और साख का सवाल है, तो वहीं इंडिया गठबंधन के लिए ये लिटमस टेस्ट है कि जो संविधान वाला खाद डाला उसका प्रभाव बाकी है या फिर नहीं। ये उपचुनाव पीडीए वाले फॉर्मूले का भी पैमाना तय कर देगा। चुनाव आयोग ने यूपी में होने वाले उपचुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। हालांकि आयोग की तरफ से दस की बजाय सिर्फ नौ सीटों पर तारीखों का ऐलान किया गया है, एक मिल्कीपुर छोड़ के। इन पर तेरह नवंबर को वोट डाले जाएंगे और नतीजे तेईस नवंबर को आ जाएंगे। मिल्कीपुर सीट पर वोटिंग का ऐलान नहीं किया गया है। कारण, पूर्व विधायक बाबा गोरखनाथ ने दो हज़ार बाईस आम चुनाव को लेकर हाई कोर्ट में याचिका दायर कर रखी है। ये याचिका दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव में हारने के बाद गोरखनाथ बाबा ने सपा के अवधेश प्रसाद के चुनाव जीतने को लेकर दायर की थी, जो कोर्ट में लंबित है। भले ही मिल्कीपुर सीट पर चुनाव की तारीख का ऐलान ना हुआ हो, लेकिन पार्टियां चुनावी मैदान में खाद पानी का छिड़काव कर रही हैं। जी हां, कांग्रेस संविधान बचाओ सम्मेलन के द्वारा चुनावी हुंकार भर रही है, तो वहीं मिल्कीपुर सीट पर तारीख का ऐलान नहीं हुआ तो सपा प्रमुख ने पोस्ट करके तंज कस दिया। सपा मुखिया अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शायराना पोस्ट करते हुए कहा कि जिसने जंग टाली है समझो उसने जंग हारी है।
वहीं अकेले ही कांग्रेस मिल्कीपुर सीट पर हुंकार भर रही है, तो सपा और कांग्रेस के बीच तालमेल बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है। वहीं बी एस पी मुखिया मायावती लगातार सक्रिय है, वो अकेले ही चुनावी मैदान में हुंकार भरेंगी। ऐसे में सपा कांग्रेस को नुकसान होगा, इसका दावा Indiavoice पर बात करते हुए बाबा गोरखनाथ ने ही कर दिया। सुनिए उनका क्या कहना है। ये कहना है कि बीजेपी को फायदा होगा अगर बी एस पी चुनाव लड़ेगी तो। सुनिए जरा।
बसपा के लड़ने से हमेशा भाजपा को फायदा रहा। सत्रह में बसपा जब लड़ी तो भाजपा बड़ी वोटों से जीती। जितना अच्छा बसपा लड़ेगी उतना अच्छा भाजपा जीतेगी।
तो आपका परिचय करवा देते हैं। हमारे साथ हमारे दिग्गज मेहमान जुड़ चुके हैं। प्रदीप बैस नेता हैं बीजेपी के, जगदीश सिंह स्पोक पर्सन है समाजवादी पार्टी के। बहुत स्वागत है आप सभी का। जगदीश सिंह जी, अगर बी एस पी मैदान में ताल ठोकेगी, वो भी अकेले, क्योंकि उन्होंने हुंकार भी भर दी है और ऐलान भी कर दिया है, ऐसे में सबसे ज्यादा नुकसान समाजवादी पार्टी और कांग्रेस को ही होगा।
वो केवल भाजपा भाजपा का होगा।
हम्म
हम्म या, मे, मेरा आंकलन है कि वो भाजपा का होगा।
ठीक है। प्रदीप जी,
सब
जी,
आपके ही नेता बोल रहे हैं कि अगर मायावती की पार्टी अकेले लड़ती हुई नजर आएंगी तो फायदा आपको होगा सीधे तौर पर।
किस नेता को कोट किया आपने?
गोरखनाथ बाबा को अभी आ, उनका बयान भी आपने सुना होगा
नहीं नहीं, आपका आपकी रिपोर्ट हम लोग सुन नहीं पाए, वो पता नहीं आपके टेक्निकल टीम ने कैसे बताया,
क्या जरा वैभव वैभव बुला लो, उसका नंबर
जी।
वो रिपोर्ट मुझे नहीं सुनाई थी,
दिया।
ठीक है, गोरखनाथ बाबा ने कहा कि अगर मायावती की पार्टी चुनाव में अकेले लड़ती है, मजबूती के साथ खड़ी रहती है, तो इसका फायदा साफ तौर पर बीजेपी को होगा।
तो मैं उस पर कोई टिप्पणी
इनका उनका यही स्टेटमेंट था।
नहीं। तो मायावती जी की पार्टी इसके पहले गठबंधन किससे किया था उन्होंने?
समाजवादी पार्टी और हम्म
तो, तो नहीं नहीं, विधानसभा चुनाव में आप देख लें, एक आम चुनाव, पिछला आम चुनाव, तो उसके पहले उनका गठबंधन किसके साथ था?
हम्म
वो तो देखिए, राजनीतिक माहौल आते हैं तो टिप्पणियां कुछ ज्यादा ही त्वरित और तेज हो जाती हैं, लेकिन असल मापक जनता है और ये जो स्थितियां बदल रही हैं, हर दिन घंटों दर घंटों स्थितियां बदल रही हैं, उसे आने वाला समय बताएगा कि किसका फायदा होगा।
हम्म हम्म
सेल्फ प्रोक्लेमेशन में कोई बहादुरी नहीं है, जनता को कन्विंस करने और जनता को समझाने में बहादुरी होती है, बनस्पत उसके कि आप खुद ही अपने जो है भविष्यवक्ता बन जाए, किसका फायदा होगा किसका नहीं नुकसान होगा।
हम्म हम्म
भ्रम फैला करके ना केवल माहौल बनाया जा सकता है, चुनाव नहीं जीते जाते।
हम्म
तो
तो ये आपकी पार्टी के नेता बोल रहे हैं प्रदीप,
नहीं नहीं, मैं विपक्षियों मैं विपक्षियों पर टिप्पणी कर रहा हूँ कि जो भ्रम फैला करके विपक्षी जो है राजनीति करने का प्रयास कर रहे हैं, तो इससे केवल माहौल को अपने पक्ष में बनाने का प्रयास होता है, सफलता नहीं मिलती।
कैसा भ्रम?
आपने आप पिछले आम चुनाव में देखा क्या भ्रम फैलाया गया था, आपको यदि याद हो तो संविधान बदलने की बात हो रही थी। तो इतना आसान है, इतना आसान है, सदन के बाहर कहीं संविधान बदला जा सकता है क्या? और संविधान बदल कौन रहा है?
तो एक बार फिर से मिल्कीपुर सीट पर कांग्रेस ने संविधान बचाओ सम्मेलन का आयोजन का आ, सम्मेलन का आयोजन किया है, इसका भी फर्क प्रभाव आपकी पार्टी पर होगा।
अरे तो सुनिए, नहीं नहीं, कांग्रेस को देखिए क्या है, कांग्रेस सबसे पुरानी पार्टी है, सबसे सौ साल से ज्यादा पुरानी पार्टी है। उसके ज्ञा, ज्ञानी लोग पता नहीं क्यों जो है संवाद से निकल गए हैं। समसामयिक घटनाएं क्या चल रही हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था में जनता को कन्विंस किया जाता है, जनता जनता को भरोसे में लिया जाता है, ना कि खुद के ओवर भरोसे में, ओवर कॉन्फिडेंस में रहा जाता है। तो उन्होंने एक भ्रम फैलाया था आम चुनाव में, उसके बाद क्या हुआ, चालीस से निन्यानवे,
वैभव ये वाला
हम्म
बाकी का तो क्या ये मतदाता देख नहीं रहा है इस देश का कि इनके इनके इस भ्रम जाल के कारण से होता क्या है, उनका प्रत्युत्तर उन्हें क्या मिलता है।
हम्म जगदीश जी, प्रदीप जी कहना चाहते हैं कि आप लोग भ्रम फैलाते हैं, उसके बाद वोट हासिल करते हैं।
अरे इस समय वो जो है नोट गिनने में है श्रुति जी, किसी अन्य वक्ता से पूछिए, छोड़िए उनसे, उनको नहीं आएगी बात समझ में।
हाँ।
इस समय उनकी नोट की गिनाई चल रही है, धंधे का टाइम है, मत उनको डिस्टर्ब करिए, चुनाव उनाव आते जाते रहेंगे, आप किन किन्हीं अन्य वक्ता से बात करिए।
हम्म ठीक है, फिरोज खान जी हमारे साथ मौजूद है, नेता, कांग्रेस के नेता है, बहुत स्वागत है फिरोज जी आपका। अभी प्रदीप जी ने कहा है फिरोज जी, और दलित चिंतक विद्या गौतम भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बहुत स्वागत है मैम आपका। तो फिरोज खान जी, अभी प्रदीप जी ने कहा है कि भ्रम फैलाकर वोट हासिल करने की करती है समाजवादी पार्टी और कांग्रेस। लोकसभा चुनाव में भी आपने यही किया और क्या नतीजा आया, निन्यानवे सीट मात्र।
ठीक है, जाओ।
ज्योति जी धन्यवाद, सभी को प्रणाम, सलाम, सत श्री अकाल। देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग बोलते कुछ है, करते कुछ है।
हम्म
जुबा पे गुलाब, दिलों में आग रखते हो, अपने चेहरे पे दोहरा नकाब रखते हो। इनके चेहरे पर हर तरह का दोहरा नकाब रहता है।
हम्म
मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये लोग कथनी करने में ये लोग का बहुत अंतर है ज्योति जी, ठीक है ना।
हम्म
ये लोग सब जो है किस तरह देश को बांटना है, हिंदू को मुसलमान को, मुसलमान को सिख को, सिख को ईसाई से लड़ाना है। ये लोग रात दिन इन लोगों को यही काम है कि हेमंता बिस्वा जब कांग्रेस में थे तो राहुल गांधी जी इनके नेता थे, पूरा कांग्रेस परिवार था। जैसे ही ये बीजेपी में गए, देखिए आग उगलना शुरू कर दिया।
हम्म
तो हम लोग किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करेंगे। कांग्रेस के लोग हमेशा जो है हमेशा लोगों एक साथ लेकर चलने का काम किया।
हम्म
राहुल गांधी जी ने पहले कहा है कि हम हर हाल में इसको हम लोग जो है किसी भी कीमत पर देश को बढ़ते नहीं दिया जाएगा। ये लोग लाख कोशिश, थोड़ा सा वोट के चलते ये लोग देश को बांटने का काम करते हैं, हम लोग इसको किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करेंगे। और समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, अरे समाजवादी पार्टी के बारे में क्या बोल सकते हैं लोग, क्या ये लोग के पास कुछ बोलने के लिए बचा नहीं है।
एक तीस लगेगा।
आज योगी राज में क्या हो रहा है, आज बुलडोजर कहाँ चला गया, किस गड्ढे में घुस गया।
हम्म
आज खुल्लम खुल्ला वहां पर देखिए क्या हो रहा है, दंगा हो रहा है, फसाद हो रहा है, बेटी बहू का इज्जत लूटा जा रहा है, इसको देखने वाला बचाने वाला कोई नहीं।
हम्म
ये लोग सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के लोग जो हैं, ये लोग सिर्फ इस तरह हिंदू मुसलमान, सिख ईसाई, अगड़ा पिछड़ा, मंदिर मस्जिद, मंदिर मस्जिद, गिरजा गुरुद्वारा, जहीरा स्थान,
हम्म प्रदीप जी, हिंदू मुसलमान की राजनीति आप करते हैं,
उनको बोल लेने दीजिए, उन, उनका उनको उनको बोल लेने दीजिए, उनको बोल लेने दीजिए, फिर मैं जवाब
उसका फायदा उठाते हुए नजर आते हैं चुनावों में।
नहीं बोल रहे हैं हम।
देता हूँ।
प्रदीप जी एक समझदार व्यक्ति है और ये लोग झूठ बोलने में पी एच डी हासिल किए।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी के बड़ा शीर्ष नेतृत्व से लेकर नीचे का छोटा सा कार्यकर्ता भी झूठ इतना सफाई से बोलते हैं ये लोग कि सच को भी छोटा कर देते हैं।
हम्म हम्म
ये लोग पी एच डी हासिल किए हुए हैं।
चलिए प्रदीप जी को मौका दे दीजिए। फिरोज खान जी, ठीक है, फिरोज जी, प्रदीप जी बोलिए।
स्तुति जी देखिए, बहुत ही गंभीरता से इस बात को जरा देखा जाना चाहिए।
हम्म
आ, हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था है, इससे अगर हट करके कुछ किया जाएगा तो निश्चित तौर पर
नहीं, वो कह रहे कि आप धर्म की राजनीति करते हैं, हिंदू
ऐसा है, अगर आप
नहीं नहीं तुष्टिकरण का तो काम कांग्रेस पिछले पचपन वर्षों के अपने शासनकाल में, जब तक सरकार में रही तब, और जब सरकार में न रही तब ये और उठा उठा करके बैनर चिपकाते हैं।
मुसलमान। हम्म
तुष्टिकरण का तो काम इन्होंने किया था। आप बताइए, आज जो है प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत जो मकान दिए जाते हैं, क्या उसमें नाम पूछ के मकान दिए जाते हैं या जो उसके लिए एलिजिबल होता है उसको दिए जाते हैं?
हम्म हम्म
लोकतांत्रिक व्यवस्था में सरकार एक वेलफेयर स्टेट का काम करती है, सरकार एक वेलफेयर का स्टेट का काम कर रही होती है और उसके अंतर्गत, मैम म्यूट कराइए ना, वो अपनी पर्सनल बात कर रहे हैं, हम डिबेट करने बैठे हैं।
अरे अभी एक तरफा खाता है तब तक खुद ही मामला होता है।
अगर वो गंभीर नहीं है चर्चा को लेकर के तो हम उनकी बातों से हम क्यों डिस्टर्ब हों? ऐसे नहीं चलेगा स्तुति जी। आप टी पी आर टीम को बोलिए कि इनकी बात को म्यूट किया जाए, हमें डिस्टर्बेंस होता है बोलने में।
नहीं प्रदीप जी, आप अपनी बात को रखिए।
नहीं नहीं तो म्यूट कराइए ना उनको। ठीक है स्तुति जी, तो देखिए क्या है कि इसका मापक क्या है। आप आरोप लगा लिए, राजनीतिक दल है, आरोप लगाते रहते हैं।
हम्म
उन्होंने कहा कि आप धर्म की राजनीति करते हैं, हम कहते हैं कि उनसे ज्यादा धर्म की राजनीति तो किसी ने की ही नहीं। आप इतिहास उठा के देख लीजिए, उनके समक्ष अगर आप इसको बोलेंगे तो निश्चित तौर पर वो प्रतिकार करेंगे, लेकिन फैक्ट्स एंड फिगर्स के बिना।
हम्म हम्म ठीक है।
ठीक है, पचपन वर्षों के कांग्रेस का शासनकाल रहा है, पचपन वर्ष उन्होंने शासन किया है इस देश में।
दस साल में बर्बाद कर दिया आप लोगों ने, पचास पचास रुपये का बिजनेस सौ रुपया कर दिया।
और तुष्टि तुष्टि तुष्टिकरण तुष्टिकरण कर करके कर करके आप बताइए, सच्चर कमेटी की रिपोर्ट उनके शासन आई थी, वो सच्चर फिर
दस साल में कांग्रेस पूरे देश को बर्बाद कर दिया। दो हजार चौदह से लेकर अरे अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे ना प्रदीप जी, उनके बारे में कोई नहीं बोलता है।
मैं तेजी से नहीं बोलना चाहता आज, थोड़ी सी थोड़े से स्वास्थ्य पे असर है, लेकिन इनके इनके सत्तर सत्तर कमेटी की रिपोर्ट इन्होंने खुद नहीं लागू की थी।
तो पहले उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री रहा, बहुत राजनाथ सिंह जी मुख्यमंत्री रहे, पंजाब के बहुत साल मुख्यमंत्री रहे।
अगर अपनी ही बनाई रिपोर्ट इन्होंने नहीं लागू की तो उस पर ये केवल आरोप लगा के क्या होता है।
नहीं नहीं गलत बात, गलत गलत बात क्यों बोलते हैं आपने क्या किया दस साल में?
और उससे भी ज्यादा आप
वो बड़ा काम बता दीजिए। दस साल में बड़ा सरकार का भाइयों बहनों पंद्रह पंद्रह लाख रुपया आपके खाता में आएगा, भाइयों बहनों दो करोड़ रोजगार मिलेगा, भाइयों
अरे फिरोज भाई मुझे बोल लेने दीजिए, मुझे बोल लेने दीजिए, आपका नंबर आएगा तो बोलेगा, ऐसे नहीं ऐसे नहीं चर्चा होती है। इनको म्यूट करा दिया। स्तुति जी आप
फिरोज खान जी,
बहनों राशन मिलेगा।
कम से कम रोक सकती हैं।
फिरोज खान जी आप अपना जवाब दे दीजिएगा, सुन तो लीजिए।
नहीं, झूठ क्यों बोलते हैं ये लोग बैठ के?
ठीक है, झूठ कौन बोल रहा है, सच कौन बोल रहा है, तेईस नवंबर को साफ साफ हो जाएगा।
आप हाँ तो स्तुति जी देखिए, अभी क्या है कि हरियाणा के चुनाव हुए और हरियाणा के चुनाव आम चुनाव के ठीक बाद होते हैं, तीन चार साल तीन बारों से हम देख रहे हैं।
प्रदीप जी बोलिए। हम्म
तो हर बार देखिए इस बार अप्रत्याशित रिजल्ट आए।
हम्म हम्म
अप्रत्याशित रिजल्ट इन लोगों के लिए थे और वो डेटा निकालने वालों के लिए थे जो जो डेटा निकालते रहते हैं, जो पूर्वानुमान करते हैं।
तो कांग्रेस के लोग आपस में लड़ने आप प्रत्याशित आए आपको।
हम्म
लेकिन हम हम तो देखते हैं कोई भी राजनीतिक दल अपने प्रचार में पूरी मेहनत करता है, पूरी बातें करता है। हम तो अपने फैक्ट एंड फिगर के साथ गए थे, हमने जनता को कन्विंस किया। लेकिन बाकी
तो जनता कन्विंस तो नजर नहीं आई लोकसभा चुनाव में प्रदीप जी फिर।
अरे लोकसभा चुनाव के बाद की मैं कह रहा हूँ, हरियाणा चुनाव को एक मिनट थोड़ा सा गौर करिए ना, एक मिनट सुन लीजिए, अब वो फिर बोलेंगे।
अरे कांग्रेस जीत गए।
आप देखिए क्या है ना कि जन इनके लोकसभा चुनाव के बाद लोकसभा चुनाव के बाद कांग्रेस और इंडी गठबंधन के लोग किस प्रकार से सदन में एरोगेंस दिखा रहे थे, समाज में इनका इनकी प्रतिक्रिया किस प्रकार से थी।
नहीं, देखिए वहां पर शैलजा जी, भूपेंद्र हुड्डा जी, जाट वर्सेस नॉन जाट चुनाव हो गया, वहां पर कर दिया इन लोगों ने।
कुछ लोग तो जो है है विपक्ष में बैठे और व्यवहार ऐसे कर रहे थे जैसे कि वो एकदम चुनाव ही जीत गए और सरकार ही वही चला, चला रहे हैं। तो जनता ने इस बात को देखा है।
हम्म
तो हरियाणा पे फिरोज जी फिरोज जी बाद में बोल लीजिएगा, आप आपकी जब बारी आएगी तो आप बोल लीजिएगा।
आप लोगों ने शासन प्रशासन इलेक्शन कमीशन का सहारा लिया, तब जाकर आपका दो परसेंट वोट बढ़ा।
तो स्तुति जी मैं ये जो, जो तथ्य स्थापित करना चाह रहा हूँ,
ये सच बोले ना, शासन प्रशासन इलेक्शन कमीशन का सहारा लिया तब जाकर दो परसेंट वोट बढ़ा है आपका।
संविधान पढ़ा है आपने?
आपके लोग चाहे दलित हो, चाहे जाट हो, चाहे अल्पसंख्यक हो, सभी लोग नाराज थे आपके, किसान हो चाहे कोई लोग भी हो, सब लोग नाराज थे।
संविधान संविधान पढ़ा है आपने? नहीं, संविधान पढ़ा है आपने? चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है और वो स्वतंत्र है, और अगर आप उसके मिसयूज का आरोप लगाते हैं तो आपसे ज्यादा किसी ने नहीं किया है। तो स्तुति जी मैं ये जो स्थापित करना चाह रहा हूँ कि जनता ने जो अपने विचार को बदला, एंटी इनकम्बेंसी के बाद भी हमारी पार्टी की, हमारी विचारधारा की वहां जीत हुई, इसका केवल एक और एक मात्र कारण है इनका एरोगेंस।
हम्म
हमारे कार्यकर्ताओं ने बहुत काम किया, हमने मेहनत की, वो तो हर हम करते ही करते हैं, लेकिन इनके अहंकार, इनकी इनके इनके विचारों को देख करके जनता ने
हाँ हाँ काम किया, सही बात है, मालूम है। इतना झूठ मतलब
हम्म चलिए
अपने निर्णय को बदल दिया।
साफ झूठ।
फिरोज खान जी,
तो उनके पास जो अवेलेबल ऑप्शन है जनता ने उसी को चुना।
हाँ चलिए फिरोज खान जी, अहंकार, एरोगेंसी जो आपकी पार्टी के कार्यकर्ता दिखाते हैं,
अहंकार किसको आते हैं ना श्रुति जी, अहंकार किसको? प्रदीप जी और बीजेपी के लोगों से पूछिए। इनकी हम दो हमारे दो की सरकार, अडानी अंबानी अमित शाह मोदी की सरकार चल रही है तो देश में।
ठीक है ठीक है, हाँ विद्या गौतम जी,
तो क्या बात करेंगे इन लोग? आज देश के किसान परेशान है, नौजवान परेशान है।
दलित चिंतक है आप, और दलित वोटरों को वोट को साधने में ना बीजेपी पीछे हटती है, ना ही कांग्रेस पीछे हटती है और ना ही समाजवादी पार्टी। खासतौर पर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस लगातार दलितों को साधने की कोशिश करती है। वहीं बीएसपी भी इस बार चुनावी मैदान में हुंकार भरती हुई नजर आएगी। दलित किसे चाहता है, किस पार्टी का समर्थन करता हुआ नजर आता है?
देखिए, सबसे बड़ी बात, सभी लोगों को नमस्कार मेरी तरफ से। आ, सबसे बड़ी बात मैम यहाँ पे ये है कि उपचुनाव जो होने वाला है वो अपने आप में बड़ा संदेश है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में एक उलट पुलट रही है, एक जमी जैसे एक व्यवस्था चली आ रही होती है, उस व्यवस्था का एक थोड़ा सा उलटफेर हुआ है, क्योंकि गठबंधन, इंडिया गठबंधन को एक मजबूत तरीके से जनता ने वोट दिया है और एक नया संदेश देने की कोशिश करी जनता ने।
हम्म हम्म हम्म
अब बात आती है कि दलित वोट बैंक किधर जाएगा।
हम्म हम्म
दलित वोट बैंक के के ऊपर काम पी डी ए भी कर रहा है, सपा भी कर रही है, कांग्रेस भी अभी संविधान बचाओ सम्मेलन कर चुकी है, उधर बी एस पी तो है ही, वो उसका जनाधार है ही, बसपा तो उसकी जड़ी है दलित वोट बैंक की।
हम्म हम्म
बसपा का कमजोर हो जाना, बसपा का कमजोर हो जाना और दलितों को एक तरह से मझधार में लेके आ गया है ये मूवमेंट, ये कैडर जो है एक मझधार में आ गया कि वो जाए तो सपा की तरफ जाए कि कांग्रेस की, क्योंकि कांग्रेस का भी बहुत बड़ा वजूद इस प्रदेश में नहीं है।
हम्म हम्म
अभी इंडिया गठबंधन के चुनाव में थोड़ा रिजल्ट आए हैं, लोगों को उम्मीदें, पार्टी को जरूर उम्मीदें हुई होंगी, लेकिन जो दलित वोट बैंक है और वोट बैंक से बहुत ज्यादा स्पष्ट है वो कि मुझे जाना कहाँ। वो सबसे बड़ी बात है कि इंडिया गठबंधन का जो चुनाव हुआ था, लोकसभा का जो चुनाव हुआ, सॉरी चुनाव हुआ था, जो इंडिया गठबंधन को वोट मिला था वो संविधान बचाने के नाम पे, अंबेडकर के नाम पे और अधिकारों के नाम पर ये वोट मिला था पूरी तरीके से।
हम्म हाँ। हम्म
अब उसके बाद में कुछ घटनाएं ऐसी हुई हैं, आरक्षण का मुद्दा आया, आरक्षण का क्रीमी लेयर का मुद्दा आया, तो तमाम ऐसे रिजर्वेशन वाले पॉलिसीज को लेके कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की जो ऑर्डर आए, उससे राष्ट्रीय नेतृत्व चुप रहा है।
हम्म हम्म
याद रखिएगा मेरी बात, राष्ट्रीय नेतृत्व की कोई भी बात स्पष्ट नहीं थी।
हम्म
तो इंडिया गठबंधन के सभी नेताओं पे सवाल है कि राष्ट्रीय नेतृत्व की कोई भी बात स्पष्ट न होने के कारण जो दलित वोट बैंक है वो इस बार उपचुनाव में कुछ अलग ही रिजल्ट लेकर के आएगा। और ये वोट बैंक एक छोटा वोट बैंक नहीं है, हराने और जिताने का एक आ, मतलब एक इसके पास में एक बड़ा वोट बैंक है और हराने और जिताने के साथ राजनीतिक सोच भी है।
हम्म हम्म जगदीश सिंह जी।
सबसे बड़ी बात है उसके पास अपनी राजनीतिक सोच भी है, क्योंकि वो कैडर से निकला बी एस पी नाम से।
हम्म राष्ट्रीय नेतृत्व का कोई जवाब नहीं आता, कोई साफ तौर पर प्रतिक्रिया नहीं आती है, ऐसे में दलित वोटर बेहद चिंतित भी है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ये ये एक बहुत बड़ा सवाल है, ये बहुत बड़ा सवाल है कि उपचुनाव में आ, ये वोट किधर को जाएगा।
जगदीश जी। हम्म
और दूसरी बात है हरियाणा का जो इलेक्शन का रिजल्ट आया है, क्योंकि वहां का जो रिजल्ट है वो पूरे देश में जा रहा है, खासकर दलित वोट बैंक में उसका, क्योंकि हरियाणा में बाईस परसेंट से ज्यादा आबादी है लगभग, तो वो वोट बैंक अपने आप में उत्तर प्रदेश में भी उसका कुछ अलग होगा, अलग तरीके का रिजल्ट आएगा इसका।
हाँ। हम्म
तो मैं चाहती हूँ, मैं यहाँ पे जो स्पष्ट करना चाहती हूँ कि अभी कोई पत्ते एस सी के एस सी जो वोटर है वो अभी अपने नहीं खोलेगा, और मुझे लगता है उपचुनाव में वो प्रत्याशी को देखेगा और पार्टी की भी नीतियों को देख करके ही वो अपना वोट करेगा। ये स्पष्ट बात।
जगदीश जी।
जी
हरियाणा में दलित वोटरों ने चुन लिया उन्हें जो चुनना था। राष्ट्रीय नेतृत्व का कोई रिएक्शन नहीं आता, वो अहम मुद्दों पर साफ तौर पर अपना रिएक्शन देते हुए नजर नहीं आते।
देखिए श्रुति जी, जो ग्राउंड में मैं देख रहा हूँ, मैं फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट से आता हूँ और यहाँ पे हमारे यहाँ बहुत दलित वोटर्स हैं।
हम्म
हम लोग गांव की पृष्ठभूमि से गांव में आते जाते हैं। जो दलितों की मंशा, जन दल, दलितों का जो, जैसे विद्या जी ने कहा, विद्या जी की बात से मैं सब अभी तक दलितों का भरोसा बहन जी पर था, लेकिन पिछले आम लोकसभा चुनाव के बाद दलित वोट बैंक, जो दलितों की सोच है, उनको ये लगा कि समाजवादी पार्टी के नेता आदरणीय अखिलेश यादव, जो कि भारतीय जनता पार्टी से निराश,
हम्म हम्म नहीं, विद्या गौतम जी ने तो ये कहा कि बी एस पी कमजोर, देखिए सभी ने, सभी जनता ने देखा कि बी एस पी कमजोर हो गई है तो वो छिटक कर आपके पास चले गए। अब फिर से चिंतित हो गए क्योंकि राष्ट्रीय नेतृत्व की तरफ से कोई भी अहम मुद्दों पर कोई खास बातचीत नहीं की जाती है, जिस तरीके से राहुल गांधी
Your call has been kept.
ये ये जो ये जो, जो विद्या जी कह रहे हैं श्रुति जी, उसी को मैं रिफाइन कर रहा हूं।
ने कहा। हाँ।
कहने का मतलब ये है कि दलित जो है, चूंकि जो दलित नेतृत्व था उससे निराश हुआ और उसने आदरणीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में अपना एक एक ने, उनका हितैषी जाना, और इसी कारण से पूरे उत्तर प्रदेश में दलितों ने जो है समाजवादी पार्टी को वोट किया और इसी कारण से आज समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उभरी है।
हम्म हम्म हम्म
और माननीय अखिलेश यादव जी का जो पी डी ए का संकल्प और पी डी ए का, का नारा था, पी डी ए का मूवमेंट था, और जिसके आधार पर वो आगे बढ़े, वही जो है उसी कारण से आज के समय में विद्या जी भी लगभग मेरी बात से सहमत हो कि दलित मतदाता जो है वो आदरणीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में उनकी पार्टी को सपोर्ट कर रहा है। इस समय इसमें कोई दो राय। और आप देखिएगा, मेरा मानना है कि जिस तरह से दलितों के लिए आदरणीय अखिलेश यादव जी समर्पित रूप से कार्य कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी कार्य कर रही है, समाजवादी पार्टी का एक एक कार्यकर्ता दलितों का सम्मान कर रहा, दलितों को अब उनके सुख दुख और उनके साथ किसी न्याय अन्याय में खड़ा हो रहा है, उससे पूरा भरोसा है कि ये जो वोट बैंक, जो वोट है दलितों का, जिसको कि लोगों ने केवल इस्तेमाल किया है, लेकिन जो समाजवादी पार्टी ने जिस ताकत के साथ दलितों का साथ दिया, जिस क्षमता के साथ उनके सुख दुख में जुड़े हैं, पूरा भरोसा है कि समाजवादी पार्टी जिस तरह से जितना सपोर्ट किया है उतना आगे भी दलित
हम्म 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 विद्या गौतम जी सहमति है? समाजवादी पार्टी हमेशा साथ रही दलितों के।
हाँ, और कुछ चीजें स्पष्ट भी सर कर रहे हैं।
दलितों का, इसीलिए समाजवादी पार्टी नंबर एक की पार्टी उत्तर प्रदेश में बनते हुए आप समझिए कि श्रुति
मैं मैं सर के सवालों का जवाब दे दूं।
ठीक है जगदीश जी सुन लीजिए, विद्या गौतम की सहमति
जी, उसमें और जोड़ लीजिए।
मैं मैं
आपको चाहिए थी, विद्या जी बोल रही हैं।
मैं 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 खुद भी पार्टी की तरफ से कहीं ना कहीं पार्टी के लोगों से जुड़ी, पार्टी की विचारधारा से जुड़ी हूँ, ऐसा नहीं है, आ, क्योंकि बहुजन विचारधारा का कॉन्सेप्ट सपा में भी है और बी एस पी में भी रहा है।
हम्म हम्म
तो अब तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहती हूँ कि जो अभी सर ने कहा, बहुत सारी बातें कही कि पी डी ए को लेकर, मैंने पी डी ए वाली बात तो पहले ही कह दी कि भाई अखिलेश जी भी जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं समाजवादी पार्टी के, वो खुद पी डी ए का एक एक फॉर्मूला लेके आए हैं, पी डी ए को लेकर के वो कई बार बोलते भी हैं और दलित मुद्दों पे भी वो मुखर होकर बोलते हैं, ऐसा मैं मना नहीं करूंगी।
हम्म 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 हम्म
लेकिन लोकसभा चुनाव के बाद में, मैं सच्ची बात कर रही हूँ, लोकसभा चुनाव के बाद में इंडिया गठबंधन की बात कर रही हूँ, खाली सपा या कांग्रेस की ही बात नहीं कर रही हूँ।
हम्म हम्म
ये पूरा जो एक मंच बना था जिसको लेके पूरे देश में एक नया रिजल्ट आया था, लोकतंत्र की नई नई दिशा जा रही थी, वहां पे उसके बाद रिजल्ट के बाद में वो गतिविधियां नहीं दिखी जिसपे जनता भरोसा कर सके।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि मैं बार बार कह रही हूँ, रिजर्वेशन पॉलिसी वाले मुद्दे पे कोई मुखर होकर के नहीं आया।
हम्म
कई ऐसे मुद्दे बाद में आए, कई ऐसी छोटी बड़ी घटनाएं भी आई हैं जिसपे किसी का स्पष्टीकरण नहीं आया। और जनता स्पष्ट करना चाहती, जनता हर चीज को स्पष्ट देखना चाहती, स्पष्ट सुनना चाहती है।
फिरोज खान जी, फिरोज खान जी, राहुल गांधी ने तो अमेरिका में जाकर बोल दिया कि पचास प्रतिशत आरक्षण ही खत्म कर देंगे, सबका असर
मैं ये मैं कहती हूँ,
नहीं नहीं, गलत बात, गलत बात।
उपचुनाव में देखने को मिलेगा।
अरे राहुल गांधी स्पष्ट करना है, जिसके जितनी जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी। आप कहाँ है? महिला को जितना कांग्रेस सम्मान देते उतना कोई पार्टी सम्मान देता है? कि भाजपा के लोग फिर बोलते हैं क्या दिया, सब चीज लटका कर रखा हुआ है।
हम्म
तैंतीस परसेंट बिल महिला को वो लटका कर रखा हुआ है, दो करोड़ रोजगार देंगे वो लटका कर रखा है, पंद्रह लाख देंगे वो लटका कर रखा हुआ है, किसान भाइयों को लटका कर रखा हुआ है। भाजपा ने तो पूरा देश को लटका कर रखा हुआ है।
हम्म
मैं कहना चाहता हूँ विद्या जी से कि आज राहुल गांधी जी ने कहा था साढ़े आठ हजार हर महिला को मिलेगा, संविधान को हम लोग लड़ाई हर हाल में लड़ेंगे। आज हमारी सरकार आती तो हर महिला को साढ़े आठ हजार मिलता। आज यूपी में, दिल्ली में है, चाहे झारखंड में, देखिए मिल रहा महिलाओं को सम्मान, हम लोग देने का काम कर रहे हैं। जहाँ हमारी सरकार है वहाँ देने का काम कर रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी लोग, सरकार तो मोदी जी की है ना, मोदी जी बिल मोदी जी बिल पास का तब तो मिलेगा।
हम्म विद्या गौतम जी,
मैं मैं जगदीश जी की बात का उत्तर देना चाह रही हूँ,
राहुल गांधी जी ने कहा है, AkhileshYadav जी ने कहा है, जब भी हमारी
हम्म
जगदीश जी की बात का उत्तर देना चाह रही हूँ।
सरकार आएगी संविधान को
हाँ फिरोज खान जी, हाँ
जगदीश जी कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश में या कहीं भी महिलाओं को लेके, मैं इसमें कोई डाउट नहीं।
संविधान को कोई भी नहीं छू सकता है। संविधान को जो भी छूने की कोशिश करेगा तो जल के राख हो जाएगा। मैं कहना चाहता हूँ विद्या जी सभी लोगों से, संविधान बाबा राम भीमराव अम्बेडकर जी का संविधान लिखा
अरे सर सुन तो लीजिए, सुनिए तो सही, अरे
ठीक है, फिरोज खान जी,
हुआ है।
सुनिए तो सही, सुनिए तो सही।
विद्या गौतम के का जवाब सुन लीजिए।
हाँ
मैं जगदीश जी की बात को ही आगे बढ़ा के बताना चाहती हूँ, इसमें कोई डाउट नहीं है, बी एस पी बाद में आई है, अस्सी के बाद में आई है। देश की आजादी के बाद में कांग्रेस ही एक राष्ट्रीय पार्टी थी जिसने पूरे देश की व्यवस्थाओं को, दलितों को सबसे ज्यादा अधिकार दिए।
हम्म
मैं यहाँ फिर कहना चाहती हूँ, दलितों को सबसे ज्यादा अधिकार दिए। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि जो भारत का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है, यहाँ पे आपके हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। इसके पीछे कारण है, कि आपके कार्यकर्ता जमीनी स्तर पर जाकर के लोगों को नीतियां बताने का काम नहीं कर रहे, पार्टी ने कब क्या किया नहीं बताने का काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म
आज भी अगर लोकतंत्र में कोई विश्वास रखता तो नो डाउट राहुल गांधी जी रखते। मैं इसको स्पष्ट कर, मैं एक सामाजिक चिंतक के नाते कह रही हूँ।
हम्म चलिए फिरोज खान जी, दस सेकंड के अंदर जवाब
तो मैं इसमें
नहीं नहीं मैं
दे दीजिएगा।
जगदीश जी को ये कहना चाह रही हूँ, आप
कह रहा हूँ
वजह
अपने पार्टी
देखिए जी, मैं
क्या है कि आप उत्तर प्रदेश में ही सबसे ज्यादा कमजोर हो गए?
के संगठन की ताकत को बढ़ाएं। आप आप खाली मंच पर से जाके संविधान बचाने की रैली से सब कुछ स्पष्ट नहीं होगा।
डिटेल डिटेल सुनने मैं क्या कह रहा हूँ, आप सुनिए तो पहले।
आपको उसके लिए जमीन पर उतर के काम करना पड़ेगा, पार्टी को मजबूत करना पड़ेगा, पार्टी की नीतियों को बताना होगा।
कांग्रेस ने दलित को, जाति को, सभी लोगों को बराबरी का दर्जा दिया है। कांग्रेस पार्टी देश के बाद जब आजाद हुआ देश हमारा,
अरे आगे क्या है सर, कल की बात नहीं कर रही हूँ, इतिहास की बात नहीं कर रही हूँ, वर्तमान की बात कर रही हूँ।
अरे क्या दिया पढ़ाई, I S लेक्चरर सब बन रहे हैं।
मैं मैं वर्तमान की बात कर रही हूँ जगदीश जी,
आज दलित भाई मेरा कहाँ था जब
हम्म
मैं इतिहास की बात नहीं कर रही हूँ, आपको वर्तमान की बात कर रही हूँ,
देश आजाद हुआ? आजादी के पहले लोग क्या करते थे?
फिरोज खान जी, वर्तमान की बात करिए,
देते थे, देते थे, आपको पता है?
मैं आज की बात कर रही हूँ।
अभी क्या स्थिति है कांग्रेस पार्टी की और आखिर
तो कांग्रेस
मैं
क्यों है?
पार्टी, ठीक है, कांग्रेस पार्टी का स्टैंड क्लियर है।
जी बिल्कुल
हम लोग S T, S C, O B C, minority को लेकर चल रहे हैं।
हम्म
दलित भाई हमारे साथ हैं और हम लोग दलित भाइयों के लिए हर
हम्म
जगदीश भाई, खाली दिखावे से नहीं होगा, जमीन को उतरना होगा, काम करना होगा, अपनी नीतियां बतानी होगी, संगठन को मजबूत करना होगा आपको।
हम्म प्रदीप जी,
अरे भैया, खड़गे जी राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है आज के डेट में? खड़गे
अरे राष्ट्रीय, अच्छा आप दलित चेहरे पर राष्ट्रीय अध्यक्ष बना करके सब कुछ खत्म हो जाएगा क्या?
दलित वोटरों को साधने में बीजेपी की तरफ से भी काफी कोशिश की जाती है, मेहनत की जाती है।
कांग्रेस पार्टी सम्मान दे सकती है, बीजेपी
ये तो, तो दलितों के
वर्तमान में क्या कुछ
सम्मान क्या,
विरोधी हैं।
स्थिति है और किस तरीके से उपचुनाव में इसको लेकर बीजेपी की रणनीति तैयार की जाएगी?
बीजेपी सम्मान को उम्मीद मत रखिए।
Final comment.
Shruti
Shruti ji, ये
हाँ
जी, ये थोड़ा सा प्रश्न से मैं सहमति नहीं व्यक्त करूंगा कि केवल दलित वोटों को साधा जाता है।
विरोधी हैं दलितों।
हाँ
भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक भारतीय नागरिक को समान दृष्टि से देखती है।
हम्म
ज्यादातर हमारी योजनाएं गरीब कल्याण योजनाएं होती हैं।
हम्म
आप देखिए, कोई भी आपके पास समय कम है, नहीं तो मैं और इस पर प्रकाश डालता, लेकिन ये कहना गलत होगा।
हम्म
सभी नागरिक, संविधान सभी नागरिकों को समानता का अधिकार देता है और हम संविधान को मानने वाली पार्टी है, हम सभी को बराबर देखते हैं।
चलिए ठीक है, समय का अभाव है प्रदीप जी, आपका पूरा पक्ष सुन नहीं पाऊंगी। बहुत शुक्रिया फिरोज खान जी, प्रदीप जी, जगदीश जी, विद्या गौतम जी, अपना समय देने के लिए, चर्चा में हिस्सा बनने के लिए। तो पीडीए या फिर सबका साथ सबका विकास, किस मुद्दे पर जनता तेईस नवंबर को उपचुनाव को लेकर जनादेश देती है, देखना बेहद दिलचस्प होगा। इसी के साथ इस चर्चा में बस इतना ही। देखते रहिए Indiavoice.